हेलो दोस्तों, अप्रैल महीने से फाइनल रिजल्ट्स की शुरुआत हो रही है और जो सबसे बड़ा फाइनल रिजल्ट शुरुआत हो रही है वो है TCS कंपनी का। तो dividend भी आने वाला है, फाइनल रिजल्ट्स भी आने वाले हैं। कब आने वाले हैं? अप्रैल 12 को बोर्ड मीटिंग होने वाली है और board of directors final dividend भी रिकमेंड करने वाले हैं। जब हम TCS की बात कर रहे हैं दोस्तों, तो देखिए साल में चार क्वार्टर होते हैं और हर क्वार्टर में TCS की तरफ से dividend आता है और साथ-साथ में बाईबैक के जरिए भी पिछले कुछ सालों से TCS अपने जो शेयर होल्डर्स हैं उनको रिवॉर्ड कर रहा है। जैसे अभी रिसेंट में ही नवंबर के महीने में TCS की तरफ से बाईबैक भी आया था। तो कुछ सालों के बीच में एक बार बाईबैक आ जाता है, लेकिन dividend तो हर क्वार्टर में आ ही रहा है। जैसे अभी आप देखेंगे तीन क्वार्टर के रिजल्ट्स आ चुके हैं और देखिए dividend nine rupees quarter one में, फिर क्वार्टर टू में भी नाइन रुपीज और क्वार्टर थ्री में भी नाइन रुपीज का dividend. लेकिन क्वार्टर थ्री में एक स्पेशल dividend भी आ गया। तो सब dividend को अगर आप ऐड कर लेंगे तो अभी फोर्टी फाइव रुपीज का dividend तीन क्वार्टर में TCS की तरफ से हो चुका है। और अब देखेंगे अप्रैल 12 को फाइनल जो रिजल्ट्स हैं उसके साथ साथ में क्या फाइनल dividend रिकमेंड होता है। तो सब कुछ डिटेल्स लेकर आएंगे early financial azadi में आपके सामने दोस्तों। बिजनेस रिव्यू में हम आगे बढ़ने वाले हैं, उससे पहले दोस्तों एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, हमारे Telegram लर्निंग ग्रुप को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक को दिया हुआ है, वहां पर business analysis, passive income, mutual funds, personal finance, dividend related सभी इंफॉर्मेशन आती रहती है। एक स्ट्रॉन्ग लगभग 4400 सब्सक्राइबर्स की एक कम्युनिटी है। मुझे उम्मीद है आपको भी वैल्यू जरूर मिलेगी अगर आप ज्वाइन करते हैं दोस्तों। अब देखिए रेवेन्यू अगर आप देखेंगे TCS का क्वार्टर थ्री में कितना था, 60,583 करोड़ का, जो कि लास्ट जो था अक्टूबर से दिसंबर 2022 के कंपैरिजन में बढ़ा था। अब इंपॉर्टेंट नंबर जो देखने का रहेगा वो ये है 59,162 करोड़, और क्वार्टर फोर में वही देखना है कि इसके कंपैरिजन में क्या यहां पर रेवेन्यू बढ़ रहा है जब रिजल्ट्स आएंगे क्वार्टर फोर के। दूसरी चीज, और ये TCS के साथ साथ दूसरी IT कंपनियों में भी जरूर देखिए, ऑपरेटिंग मार्जिन 25% का ऑपरेटिंग मार्जिन है। और हिस्टोरिकली अगर आप देखेंगे, ये रहा ऑपरेटिंग मार्जिन, हिस्टोरिकली 5 ईयर का जैसे आप देखेंगे 27.2 का उनका ऑपरेटिंग मार्जिन रहा है। एक स्ट्रॉन्ग कंपनी 24 से 27% के ऑपरेटिंग मार्जिन TCS को हमेशा मिले हुए हैं। एक थोड़ा सा टफ साल चल रहा था, जैसे लास्ट ईयर में जैसे देखिए क्वार्टर वन में 23.2 का ऑपरेटिंग मार्जिन था, लेकिन बाद में बढ़ा, लेकिन एक legal कॉस्ट के कारण से ऑपरेटिंग मार्जिन लास्ट क्वार्टर में खत्म हुआ था। लेकिन, अ, ओवरऑल अगर आप देखेंगे 25% का ये ऑपरेटिंग मार्जिन हमको TCS में देखने को मिला था। अब ये क्या होता है, सोच लीजिए कंपनी ने रेवेन्यू किया हंड्रेड रुपीज का, ठीक है, रेवेन्यू जैसे हमने यहां पर देखा ना, लेकिन रेवेन्यू के साथ साथ खर्चे हैं, एम्प्लॉइज का खर्चा हुआ, फिर एडमिनिस्ट्रेशन, फिर मार्केटिंग, ये सब खर्चा होगा, तो कंपनी ने नेट नेट कितना कमाया इंटरेस्ट और tax से पहले, वो होता है ऑपरेटिंग प्रॉफिट। फिर हम उसका परसेंटेज निकालेंगे तो हमको ऑपरेटिंग मार्जिन मिलेगा। तो ये जितना बढ़ता रहे, ज्यादा हो, उतना ही अच्छा किसी भी कंपनी के लिए होता है। ये बिजनेस को समझने के लिए बहुत जरूरी है। देखिए TCS के केस में ये चीज समझिए कि उनका मैक्सिमम बिजनेस इनफैक्ट 84-85% तक का जो बिजनेस है वो दो इंपॉर्टेंट ज्योग्राफीज पर डिपेंडेंट है, एक है अमेरिकन मार्केट और एक है यूरोप मार्केट। यूरोप मार्केट में यूके और कॉन्टिनेंटल यूरोप में। अब यहां पर अगर कुछ भी मैक्रो इश्यूज आ जाते हैं या कुछ लोकल इश्यूज आ जाते हैं, तो फर्क इनके बिजनेस पर पड़ सकता है। और वो पड़ा भी है। देखिए कैसे पड़ा है, ये देखिए। अब टीसीएस तो देखिए आईटी कंपनी है, लेकिन आईटी कंपनियों को भी ऑर्डर्स मिलने चाहिए ना। कहां से ऑर्डर्स मिलते हैं? जैसे सोच लीजिए वहां की कोई बैंक या फिर कोई इंश्योरेंस कंपनी है, या वहां का कोई कंज्यूमर बिजनेस है, या वहां की कोई टेक्नोलॉजी कंपनी है, या वहां की कोई कम्युनिकेशन कंपनी है। सोच लीजिए यूरोप की कोई एक टेलीकॉम कंपनी है, या सोच लीजिए अमेरिका या यूएस की कोई एक इंश्योरेंस कंपनी है, तो वहां से उनको ऑर्डर मिलता है। लेकिन ये जो चार इंपॉर्टेंट वर्टिकल है वहां पर डीग्रोथ हुआ है, मतलब टू थर्ड जो बिजनेस है वहां पर डीग्रोथ हुआ है। अब ये क्यों हुआ होगा, सोच लीजिए यूएस का कोई कस्टमर है, वहां पर इंटरेस्ट रेट ऑलरेडी बढ़े हुए हैं, तो वो क्या सोचेगा कि एक बड़ा खर्चा हमको अभी फिलहाल नहीं करना है, बड़ा खर्चा करने से वो बच रहे हैं, तो उससे क्या होगा कि जो ऑर्डर्स मिलने के हैं, एटलीस्ट जो इंडियन आईटी कंपनीज को जो ऑर्डर्स मिलने के हैं, वो ऑर्डर्स वो थोड़ा सा लेट कर दे रहे हैं। उससे क्या हो जा रहा है इंपैक्ट, सबसे पहले तो जो हम लोगों के जो आईटी इंजीनियर्स हैं वहां पर देखिए टीसीएस का देखिए six lakh thirteen thousand nine seventy four employee count था, कब? दिसंबर 2022 में। अभी दिसंबर 2023 होते होते क्या हो गया, six lakh three thousand three hundred five, मतलब एम्प्लॉइज एक्चुअली में घटे हैं। और उसका एक बड़ा रीजन क्या हो सकता है कि इंटरनेशनल मार्केट में ही जो है थोड़ा डीग्रोथ देखने को मिला है। अब क्वार्टर फोर रिजल्ट में यही देखना है कि ये जो ट्रेंड है जो एम्प्लॉयमेंट का, ये बढ़ रहा है या नहीं, और ये बढ़े हम तो यही उम्मीद करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो हम लोग के जो इंजीनियर्स जो है उनको जॉब मिलती रहे आईटी सेक्टर में। बट फिलहाल एक मैक्रो लेवल में ही थोड़ा सा स्लो डाउन जैसा माहौल है और क्वार्टर फोर नंबर इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जा रहा है कि एटलीस्ट जो मैनेजमेंट है कुछ आने वाले जो साल का कुछ गाइडेंस दे, कुछ बताए कि किस तरीके से वो बिजनेस को देख रहे हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा और हमको पता चलेगा आने वाले समय में इंप्लॉयमेंट का भी क्या गाइडेंस है। अब देखिए टीसीएस का वैल्यूएशन के बारे में बात करते हैं। अब पी रेशियो 31 है और अगर आप इंफोसिस या विप्रो या फिर एचसीएल टेक के कंपैरिजन में देखेंगे तो उनको एक थोड़ा सा प्रीमियम वैल्यूएशन तो मिला हुआ है। जैसे 10 ईयर का पी रेशियो देखिए कितना है, 25.5 का। फाइव ईयर्स का देखिए कितना है, 30.1 का। तो फाइव ईयर का पी रेशियो के तो आसपास ही टीसीएस का अभी वैल्यूएशन है। यस, लास्ट ईयर अगर आप देखेंगे जैसे ये नवंबर के समय में थोड़ा सा वैल्यूएशन थोड़ा सा कम देखने को मिला था, बट टीसीएस को हमेशा से 25 के ऊपर ही वैल्यूएशन हमको देखने को मिला है। यस, अगर कभी भी जैसे मुझे याद आता है 2021 का समय में बहुत हाई वैल्यूएशन हो गया था, पी फोर्टी का हो गया था, तो वो वैल्यूएशन तो फिर बहुत मुश्किल है सस्टेन कर पाना, तो उसके बाद में हमने देखा था थोड़ा सा डी रेटिंग हुआ था, ठीक है, तो वो थोड़ा ओवर वैल्यूड था। अभी का अगर आप लेवल देखेंगे एटलीस्ट जो तीन साल के पांच साल के लेवल में, तो फेयर वैल्यू से थोड़ा सा अभी ऊपर देखने को मिल रहा है। अब क्वार्टर फोर के रिजल्ट में कुछ सरप्राइजिंगली अच्छा आ जाए तो फिर ये वैल्यूएशन बिल्कुल जस्टिफाई हो सकता है, लेकिन अगर कुछ शॉकिंगली फिर से नेगेटिव हो जाए तो फिर क्या टीसीएस को वो वैल्यूएशन वो जस्टिफाई कर पाएंगे कि नहीं, तो इसीलिए भी अप्रैल ट्वेल्व का जो दिन है हमको पता चलेगा। बट फिलहाल हम देखें तो हिस्टोरिकल लेवल से थोड़ा सा महंगा हमको टीसीएस हमको देखने को मिल रहा है।
लेटेस्ट जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए थे, क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट थी कि क्लाइंट्स जो है वो कॉशियस है, और क्लाइंट्स मतलब कौन, जो यूएस में, जो यूरोप में बड़ी बैंक है या कोई कंज्यूमर कंपनी है, वो लोग वो लोग अनसर्टन मैक्रो है तो थोड़ा सा कॉशियस है। बड़ा जो खर्चा है आईटी में तो एक बड़ा खर्चा करना पड़ेगा ना, तो बड़ा खर्चा करने से वो बच रहे हैं। दूसरी चीज है बीएफएसआई और कम्युनिकेशन, ये दोनों सेगमेंट को मेजर इंपैक्ट हुआ है। अब यहां रिकवरी सिग्नल देखना है, क्या रिकवरी सिग्नल आता है क्वार्टर फोर में? अगर आता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं भी आता है तो मैनेजमेंट का क्या कहना है, फाइनेंशियल ईयर 2025 में आएगा या नहीं, वो चीज को देखना है। बाकी अगर आप टोटल कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू देखेंगे मजबूत है, 8.1 बिलियन डॉलर की स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू है। एट्रिशन भी अभी कम हुआ है तो उससे मार्जिन को भी इंपैक्ट पड़ा है कि वो पॉजिटिवली मार्जिन यहां पर इंक्रीज हुए हैं। तो ओवरऑल क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जो आए थे थोड़े से आप मान सकते हैं स्ट्रॉन्ग रिजल्ट आए थे, लेकिन फिर भी मैनेजमेंट थोड़ा जो मैक्रोज को लेकर थोड़ा सा कॉशियस हमको देखने को मिला था। तो क्या क्या देखना है april 12 को, dividend को तो देखना ही है, रिजल्ट में क्या इंपॉर्टेंट चीजें आ रही है कि मैनेजमेंट कमेंट्री क्या कहती है, बीएफएसआई सेक्टर पर खासकर क्या कहती है, क्योंकि देखिए 33% TCS का बीएफएसआई सेक्टर से रेवेन्यू आता है, तो ये एक इंपॉर्टेंट है कि वहां की बैंक्स या जो एनबीएफसीज है अच्छा वहां पर करे, तो मैनेजमेंट कमेंट्री देखना है। नई डील का क्या पाइपलाइन है, नए डील का क्या नंबर है वो देखना है। एम्प्लॉय काउंट, और यह यहां पर एक बिल्कुल उम्मीद रहनी चाहिए कि एम्प्लॉय काउंट बढ़े, क्योंकि बढ़ेगा तो फिर भारत में भी ज्यादा से ज्यादा जॉब क्रिएशन होंगे, तो ये कि एक इंपॉर्टेंट चीज देखने को रहेगी। एक स्ट्रॉन्ग कंपनी है TCS, थोड़ा सा डिफिकल्ट टाइम से गुजरी है खासकर 2022-23 में, लेकिन अभी हमको धीरे धीरे कुछ रिकवरी सिग्नल देखने को मिल रहे हैं, लेकिन बहुत हद तक रिकवरी सिग्नल मैक्रोज के ऊपर भी डिपेंडेंट रहते हैं। मतलब TCS ज्यादा कुछ नहीं कर पाएगी, जो मैक्रो लेवल पर भी थोड़ी स्टेबिलिटी होनी चाहिए, यूएस मार्केट अच्छी होनी चाहिए, फिर यूके मार्केट, यूरोप मार्केट भी अच्छी होनी चाहिए। तो एक टफ टाइम से मैक्रोज भी जा रहे हैं, कंपनी एक थोड़े से एक लंप के साइड से जा रही है, लेकिन धीरे धीरे रिकवरी कर रही है। क्या रिकवरी पूरा होगा क्वार्टर फोर में हमको पता चलेगा जिस दिन रिजल्ट्स आएंगे april 12 में, या फिर रिकवरी सिग्नल्स मिलेंगे, ये सब हमको क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स में पता चलेगा। सब्सक्राइब जरूर करके रखिएगा early financial AZadi, मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू जरूर मिली होगी। Thank you, धन्यवाद दोस्तों।